Hello everyone, मैं Somna आप सभी का स्वागत करती हूँ learnisiasmhub में। आज है 26 NOVEMBER 2020 और आज के डेट में जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बने हैं उसे हम देखेंगे बारी-बारी से, जो इंपॉर्टेंट है आने वाले competitive exams के लिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, एटीपी फाइनल्स टूर्नामेंट 2020 का खिताब किसने जीता है? Who has won the title of ATP finals tournament 2020? Answer है डैनियल मेडवेडेव। रशिया के टेनिस खिलाड़ी डैनियल मेडवेडेव ने डोमिनिक थीम को हराकर एटीपी फाइनल्स टूर्नामेंट 2020 का खिताब जीता है। बात करें एटीपी की, पूरे विश्व में टेनिस खेलों को एटीपी रेगुलेट करता है। इसकी फुल फॉर्म है एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल। इसका हेडक्वार्टर है लंदन में और इसके अध्यक्ष हैं एंडिया गाउंडेंजी। आगे क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, किस टाइगर रिजर्व को हाल ही में बाघों की संख्या दुगनी करने के लिए टी एक्स टू अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया है? Recently which tiger reserve has been awarded the T X two international award for doubling the tiger population? Answer है पीलीभीत टाइगर रिजर्व, जो उत्तर प्रदेश में स्थित है। इस टाइगर रिजर्व को बाघों की संख्या दुगनी करने के लिए टी एक्स टू अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया है। यहाँ टी एक्स टू की फुल फॉर्म है टाइगर्स टाइम्स टू। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, किस देश ने एपेक शिखर सम्मेलन 2020 की अध्यक्षता की है? Which country has chaired the APEC summit 2020? Answer है मलेशिया। एपेक 2020 की अध्यक्षता मलेशिया के प्रधानमंत्री मुहिद्दीन यासीन ने की है। इस बैठक में विश्व की अर्थव्यवस्था और विकास के ऊपर बात हुई है। बात करें एपेक की, इसकी फुल फॉर्म है एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉपरेशन। इस साल की थीम थी optimising human potential toward a resilient future of shared prosperity, pivot prioritise progress. आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फोर्थ क्वेश्चन है, किसे डॉक्टर ऑफ साइंस की मानद उपाधि 2020 से सम्मानित किया गया है? Who has been awarded honorary term of doctor of science 2020? Answer है डॉक्टर के सिवन। कर्नाटका के गवर्नर वाजुभाई वाला ने इसरो के अध्यक्ष डॉक्टर के सिवन को अंतरिक्ष अनुसंधान के क्षेत्र में उनके द्वारा की गई सेवाओं के लिए डॉक्टर ऑफ साइंस की मानद उपाधि 2020 से सम्मानित किया गया है। आगे क्वेश्चन देखते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है, किस देश ने विश्व की पहली हाइड्रोजन संचालित डबल डेकर बस को लॉन्च किया है? Which country has launch the world's first hydrogen powered double decker bus? Answer है स्कॉटलैंड। स्कॉटलैंड देश ने विश्व की पहली हाइड्रोजन संचालित डबल डेकर बस को लॉन्च किया है। हाइड्रोजन ईंधन जो बिल्कुल प्रदूषण नहीं करती है और पर्यावरण को बिल्कुल भी नुकसान नहीं पहुंचाती है। बात करें स्कॉटलैंड की, स्कॉटलैंड यूनाइटेड किंगडम का देश है। यहाँ की कैपिटल है एडिनबर्ग, यहाँ की करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग और यहाँ की प्रेसिडेंट है निकोला स्टर्जियन। आगे देखते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन है, किस देश के खिलाफ 1992 क्रिकेट वर्ल्ड कप की जर्सी पहनकर टीम इंडिया मैच खेलेगा? Against which country will the team India match wearing the jersey of 1992 cricket world cup? Answer है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया देश के खिलाफ 1992 क्रिकेट वर्ल्ड कप की जर्सी पहनकर टीम इंडिया मैच खेलेगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं।
सेवन क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने गोलोक की ओर पुस्तक का विमोचन किया है? Which state chief minister has release the book Golok की ओर? आंसर है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गोलोक की ओर पुस्तक का विमोचन किया है। बात करें उत्तर प्रदेश राज्य की, यहाँ की कैपिटल है लखनऊ। यहाँ के वर्तमान में सीएम है योगी आदित्यनाथ, जो क्वेश्चन में पूछा गया था। यहाँ की गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एट क्वेश्चन है, किस राज्य में भारत का पहला गौ अस्पताल सुरभि आरोग्यशाला का उद्घाटन किया गया है? In which state India's first cow hospital Surabhi Arogyashala has been inaugurated? Answer है आसाम। आसाम राज्य में भारत का पहला गौ अस्पताल सुरभि आरोग्यशाला का उद्घाटन किया गया है। बात करें आसाम राज्य की, यहाँ की कैपिटल है दीसपुर। यहाँ के वर्तमान में सीएम है जगदीश मुखी। यहाँ के गवर्नर है सर्बानंदा सोनोवाल। आगे क्वेश्चन देखते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय महिला हिंसा उन्मूलन दिवस किस दिन मनाया गया है? Recently international day for the elimination of violence against women was observed in which day? Answer है 25 NOVEMBER. 25 NOVEMBER को हर साल international day for the elimination of violence against women day मनाया जाता है। इस साल की थीम थी orange the world, fund, respond, prevent and collect. आगे क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन है, Thavasmi life and skill through the lens of Ramayana नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? Who has authored a book title Thavasmi life and skill through the lens of Ramayana? Answer है रलाबंदी श्रीराम चक्रधर। इन्होंने Thavasmi life and skill through the lens of Ramayana नामक पुस्तक लिखी है। तो ये था आज का current affairs का अपडेट। अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Thanks for watching this video.